आप सभी को मेरी तरफ से जय माता दी। आप सभी भक्तजन का सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न बार बार यही आता है कि मनुष्य योनि कैसे मिलती है, शास्त्रों में क्या बातें लिखित है, क्या प्रमाण है। तो शास्त्रों में साफ साफ ये बातें लिखित आई हैं, मनुष्य जैसा कर्म करता है उसी के अनुसार उसको योनि मिलती है, परंतु भगवान के भजन ध्यान के प्रताप यानी उनकी शक्ति से ऐसा है कि वह नीच कर्म करने वाले पापों का भी नाश कर देते हैं, उनको तथा उत्तम लोक में ले जाता है। जिसका भजन साधना बहुत तेज हो जाता है उनको भगवान यहीं इसी जन्म में ही मिल जाते हैं, उन्हें फिर जन्म नहीं धारण करना पड़ता, वे भगवान के परम धाम को चले जाते हैं। परंतु जो मनुष्य जानबूझकर पाप करता है और यह सोचता है कि पीछे भजन साधना के द्वारा पापों को नष्ट कर दूंगा, वह धोखा खाता है। उसके पापों का नाश तभी होगा जब वह उनका फल भोग कर लेगा। इसलिए भजन का सहारा लेकर जानबूझकर पाप नहीं करना चाहिए। जो पाप पहले अनजाने में हो गए रहते हैं उन्हीं का नाश भजन ध्यान के साधना से हो सकता है। इसीलिए श्रद्धा, विश्वास, सदाचार पालन पूर्वक भजन ध्यान और सत्संग साधना तीव्र रूप से यानी अत्यधिक मात्रा में करना चाहिए। मनुष्य जन्म केवल पेट भरने के लिए हमें नहीं मिला है। पेट भरने के लिए तो कीट पतंग सुअर गधे भी हैं। इसी के लिए आपको मनुष्य योनि का लाभ उठाना है और भगवत प्राप्ति और भगवत पथ पर आपको चलना है, ताकि आप ईश्वर के समीप हो सके और उनसे आपका तार कभी ना टूटे और आपसे उनका संबंध जन्म जन्मांतर तक का बना रहे। इस जन्म को ऐसे ही व्यर्थ न जाने दें। अपनी ध्यान साधना को पूरी निष्काम भाव से, ताकि आपको जल्द से जल्द सफलता प्राप्त हो सके। भगवान के गुण और प्रभाव की बात जानने की चेष्टा आपको हमेशा करते रहनी चाहिए। भगवान का गुण प्रभाव जान लेने पर उनके नाम जप में भूल नहीं हो सकती है। भगवान के प्रति अपना तन मन धन सब कुछ लगा देना चाहिए। भजन सत्संग हमेशा करते रहना चाहिए। इससे आपको अत्यधिक लाभ अवश्य ही होगा।